क्वेश्चन नंबर सेवन आपका है, कह रहा है निम्नलिखित संख्याओं में कौन सी संख्या एक परिमेय संख्या है। ऑप्शन आपके ए बी सी डी करके दिए हैं, तो चलिए सॉल्व करके देखते हैं इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है। जो आपके ऑप्शन ए था under root three by five, तो इसे रेशनलाइजिंग चाहे कुछ भी करेंगे, ये ओवरऑल क्या रहेगा, इरेशनल ही रहेगा, तो ये तो आपका इरेशनल हो गया। A under root two into under root seven, root का रूट में ही मल्टीप्लाई होता है अंडर रूट फोर्टीन, ये भी रूट से बाहर नहीं आएगा। डी है आपका अंडर रूट ट्वेल्व, बहुत करेंगे इसका फैक्टर टू टू ज़ा फोर, दो दूना चार तीन बारह, यानी इसका लिख सकते हैं टू रूट थ्री, दो दूना चार तीन बारह, तो पेयर बन गया, ये बाहर आ गया। लेकिन सी जो है इसे अगर आप सॉल्व करते हैं under root five plus under root seven, under root five minus under root seven, A plus B A minus B, तो ए स्क्वायर और माइनस का क्या हो जाएगा बी स्क्वायर। पूरे डिटेल के साथ इसलिए सॉल्व कराया जाता है ताकि आपका कॉन्सेप्ट भी बिल्ड होता रहे। रूट फाइव का स्क्वायर फाइव हो जाएगा, रूट सेवन का स्क्वायर सेवन हो जाएगा, सेवन में फाइव को सब्ट्रैक्ट करेंगे माइनस टू, जो कि एक क्या है परिमेय, इसलिए सेवेंथ वाले में ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही था, यही परिमेय था। क्या था, परिमेय पूछा था, तो सी ऑप्शन आपका क्या है परिमेय है। Thank you.